कापर को जब खुली वायों में रखते हैं तो यह धीरे धीरे अपनी चमक खो देता है तथा साथ के साथ इस पे हरे रंग की एक परत जमा हो जाती है तो बताईए यह किस के कारण होती है यानी कारण बताईए कि कापर को वायों में खुला रखने पर इसकी चमक देरे-देरे गायब होने लगती है इस पर एक हरे रंग की परत चड़ जाती है यह किस के कारण होती है तो मैं बता दूँ आपको जब कापर को वायू में खुला रखा जाता है तो कापर जो है क्या करती है वायू मंदल में जो नम कार्बन डाय आकसाइड है उस नम कार्बन डाय आकसाइड से क्रिया कर लेती है और कापर कार्बोनेट बना लेती है कापर कार्बोनेट बना लेती है तो जो हरे रंग की परत दिखाई देती है वो कापर कार्बोनेट की होती है CuCO3 की होती है दूसरी बात इसकी चमक कैसे गायब होती है जब ये नम कारबन डायाकसाइड जब कापर पर क्रिया करती है तो copper का क्या करती, जो चमक होती है copper की, उस चमक को ये संछारित कर देती है, कौन? नम कारवन दायाकसाइड, तो इस तरह से चमक गायब हो जाती है, और दूसरी तरब से हरे रंग की जो परत है, वो CuCO3 की होती है, copper carbon net की CuCO3, CuCO3 की हरी परत चड़ जाती है